हेलो बच्चों, तो रिवीजन सीरीज में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। उल्टा हम चल रहे हैं बायोडाइवर्सिटी से, सबसे लास्ट चैप्टर है उससे हम स्टार्ट कर रहे हैं। वन शॉट वीडियो मिलेगा आपको, पीवाईक्यूज मिलेंगे और most expected questions for this year. तो तीन पार्ट में एक चैप्टर कंप्लीट करेंगे। अगर तीन दिन में भी आप एक चैप्टर करते हो तो कंप्लीटली आपका सिलेबस हो जाएगा इस 45 डेज की सीरीज में। उसके बाद आपको यूनिट वाइज टेस्ट मिलेंगे, चैप्टर वाइज टेस्ट मिलेंगे and full syllabus practice papers भी मिलेंगे। तो इसी सीरीज में biodiversity and conservation की हम बात कर रहे हैं। तो बच्चों देखिए, सबसे पहली बात, ये कौन कौन से टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं चैप्टर में, ये ये सारी बातें आप देख लीजिए। And next let's start. Biodiversity क्या होती है बच्चों? डाइवर्सिटी ऑफ इकोलॉजिकल और बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की माइक्रोस्कोपिक या सेलुलर मैक्रोमोलिक्यूल से लेके बायोम्स तक का जो ऑर्गेनाइजेशन है that is known as biodiversity. और ये ये वो पर्सन था एडवर्ड विल्सन जिसने बायोडाइवर्सिटी वर्ड को पॉपुलराइज किया, पूरी दुनिया में फैलाया। अब कितने लेवल्स होते हैं बच्चों बायोडाइवर्सिटी के या डाइवर्सिटी के? मेनली तीन लेवल की डाइवर्सिटी हम स्टडी करते हैं, species level, genetic level and ecological level diversity. तीनों की बात करते हैं एक एक, बिल्कुल NCERT का एक एक वर्ड आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा बेटा। डाइवर्सिटी जो एक सिंगल स्पीशीज शो करती है <coughs> जेन्स के लेवल पे, डीएनए के लेवल पे, उसको कहते हैं जेनेटिक डाइवर्सिटी। जैसे बहुत अच्छा सा एग्जाम्पल आपकी NCERT बुक में दिया हुआ है, राउफेलिया वोमिटेरिया, जो कि जेनेटिक वेरिएशन सिखाता है पोटेंसी में, और जो कंसंट्रेशन है रेस्पिराइन केमिकल का उसमें जो प्रेजेंट होता है उसके बेसिस पे ये डाइवर्सिटी शो करता है बेटा, इसलिए इसको क्या कहते हैं, जेनेटिक डाइवर्सिटी। क्लियर याद रहेगा सबको। उसके बाद हम सेकंड टाइप पे आते हैं और कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। ये देखिए, India has more than fifty thousand different strains of rice and thousand varieties of mangoes. आप देख पा रहे हो कितने टाइप्स की वैरायटी है, पूसा, सूर्या, केसर, एल्वांसो, नीलम, एटसेट्रा एटसेट्रा, बहुत सारी वैरायटीज हैं। तो ये सारा जेनेटिक डाइवर्सिटी को शो कर रहा है बच्चे बच्चे। Second one is species diversity, कि स्पीशीज लेवल पे जो वेरियस टाइप्स मिलती हैं ऑर्गेनिज्म की, that forms the species diversity. तो वेस्टर्न घाट में एम्फीबियन की स्पीशीज ज़्यादा है as compare to Eastern Ghats. ये इंडिया में आप देख पा रहे हो, ईस्टर्न और वेस्टर्न घाट्स का कंपैरिजन आपको दिखाया गया है। वेरियस वेराइटीज और species of amphibians found in Western Ghats आप देख पा रहे होंगे। Third one is ecological diversity. एक लार्जर पर्सपेक्टिव हो जाता है बच्चों, लार्जर एरियाज की इकोसिस्टम में जो अलग अलग टाइप के इकोसिस्टम्स हैं वहां पे ऑर्गेनिजम्स कितना डाइवर्स हैं। अगर हम इंडिया की बात करें, हमारे अगर हम कश्मीर से कन्याकुमारी तक जाते हैं तो कितने सारे अलग अलग एरियाज हमें मिलते हैं, चाहे वो डेजर्ट की फॉर्म में हो, रेन फॉरेस्ट हो, मैंग्रोव्स हो, वेटलैंड्स हो, और भी बहुत सारे। तो ये सारे जो एरियाज हैं इनकी यूनिक स्पीशीज होती हैं, यूनिक फ्लोरा और यूनिक फोना होता है। तो उस लेवल पे जो डाइवर्सिटी दिखाते हैं that is known as ecological diversity. तो genetic species and ecological diversity I think आपको क्लियर हो गया होगा।
अब थोड़ा सा इंटरनेशनल लेवल पे बात कर लेते हैं कि कितनी स्पीशीज अर्थ पे अवेलेबल है, ग्लोबल स्पीशीज डाइवर्सिटी कितनी है। तो International Union for Conservation of Nature and Natural Resources IUCN ने बताया कि 1.5 मिलियन से ज़्यादा स्पीशीज अभी तक डिस्क्राइब हो चुकी हैं, लेकिन रॉबर्ट मेयर ने कहा कि ये जो ग्लोबल एस्टिमेट है ये कहीं ज़्यादा है, कि 7 मिलियन स्पीशीज के आसपास इस अर्थ पे हैं, and only 22% of the total species have been recorded so far. वैसे ग्लोबल एस्टिमेट तो इससे भी ज़्यादा बताते हैं बेटा, ठीक है। अब इस जो ग्लोबल डाइवर्सिटी है इसमें एनिमल्स ज़्यादा डाइवर्स, डाइवर्सिफाइड हैं as compare to plants. Animals 70% से ज़्यादा बनाते हैं, प्लांट्स और फंजाई सिर्फ 22% बनाते हैं। और एनिमल्स में भी अगर हम यहाँ पे देखें, एनिमल्स में भी अगर देखें वर्टिब्रेट्स और इनवर्टिब्रेट्स, और इनवर्टिब्रेट्स में सबसे ज़्यादा इंसेक्ट्स मोर देन 70%, कि 10 एनिमल्स में से 7 तो क्या है, इंसेक्ट्स ही हैं। Number of fungi is more than total number of fishes, amphibian, reptile और मैमल्स। यहां पर आप देख पा रहे होंगे ये जो डिफरेंस है आपको दिख रहा है। तो नाउ ये तीनों डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ये पाई चार्ट्स हैं, इनमें एक नंबर का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। Clear to everyone? चलिए आगे चलते हैं। अब ग्लोबल की बात कर ली हमने, अब थोड़ा सा हम अपने देश पे आ जाते हैं, इंडिया पे आ जाते हैं। इंडिया में सिर्फ देखो दुनिया का 2.4% लैंड एरिया है, लेकिन हम 8.1% से ज़्यादा स्पीशीज रखते हैं, है ना। और India one of the 12 mega diversity hotspots in the world, 45,000 species plants की एंड उससे डबल एनिमल स्पीशीज यहाँ पे मिलती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख रहा, देख पा रहे होंगे दार्जिलिंग के टी फील्ड्स हो, चाहे चाहे वो कोंकण का कोस्ट हो, देवदा फॉरेस्ट हो हिमाचल के, तो कितनी ज़्यादा डाइवर्सिटी हमारे देश में देखने को मिलती है। अब बायोलॉजिस्ट श्योर नहीं है total number of prokaryote species, NCERT की लाइन है, क्यों नहीं है? क्योंकि जो ट्रेडिशनल जो मेथड्स हैं जो जिसके थ्रू आइडेंटिफाई क्लासीफाई करते हैं ऑर्गेनिजम्स को, वो सुटेबल नहीं है इन माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स के लिए, और बहुत सारी स्पीशीज़ को लैब में भी कल्चर नहीं किया जा सकता, तो इसी वजह से प्रोकैरियोटिक स्पीशीज़ का एस्टिमेट नहीं किया जा सकता। अब ये जो डाइवर्सिटी है किस तरह से वेरिएशन शो करती है उसकी हम बात करते हैं कि पैटर्न्स क्या दिखाती है। देखिए इक्वेटर से जब पोल्स की तरफ जाते हैं, इक्वेटर से जब पोल्स की तरफ जाएंगे, ऊपर की तरफ जाएंगे बेटा, इधर या नॉर्थ या साउथ पोल की तरफ जाएंगे, तो जो स्पीशीज डाइवर्सिटी है डिक्रीज होती है। अब ये ट्रॉपिक लैटिट्यूडनल रेंज दिखाई हुई है कि इसकी स्पीशीज ज़्यादा है देन पोलर एरियाज, ठीक है। आपने पढ़ा होगा, आप में से कोई अगर बता सकता है कि ऐसा क्यों होता है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिए। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, कोलंबिया में 1400 स्पीशीज़ हैं बर्ड्स की, इंडिया में 1200 स्पीशीज़ है, न्यूयॉर्क में उससे कम और ग्रीनलैंड में सबसे कम, क्योंकि ये पोलर रीजन में आ गया, ठीक है। तो ये वेरिएशंस बहुत सिग्निफिकेंटली दिखाई देते हैं। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जो होते हैं बच्चों, दे लाइक इक्वेडोर, उसमें 10 गुना ज़्यादा वैस्कुलर प्लांट स्पीशीज़ हैं as compare to temperate forest like mid west of USA. ये ये आप लोकेशन वाइज मैं आपको बता रहा हूँ।
और कुछ डाटा है जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है जिसको लंग ऑफ द अर्थ कहा जाता है, यहाँ पे देखिए huge number of species richness, biodiversity you can see whether it's a plant, mammals, amphibian, reptiles और more than 1.25 lakhs invertebrates. Clear to everyone? तीन रीजन बताइए। ये देखिए रीजंस फॉर हाई बायोडाइवर्सिटी। इस क्वेश्चन को आप V V V V V V कितने भी वी आप लगाना चाहें लगाकर रख लीजिए, वेरी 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 इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर सीजनल वेरिएशंस बहुत कम देखने को मिलते हैं, कांस्टेंट एनवायरनमेंट रहता है और जो सोलर रेडिएशंस हैं वो almost throughout the year constant मिलती हैं। तो जब सोलर रेडिएशन ज़्यादा मिलेंगी तो रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस ज़्यादा होगा, प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी। कांस्टेंट एनवायरनमेंट है तो ऑर्गेनिजम्स को अपने आप को ज़्यादा चेंज नहीं करना पड़ेगा और इवोल्यूशनरी टाइम पीरियड के हिसाब से भी ये बेस्ट सूटेड है। इसी वजह से जो ट्रॉपिकल एरियाज हैं they have rich diversity as compare to poles. Clear to everyone बेटा? ओके। अब एक साइंटिस्ट थे वॉन हम्बोल्ट, उन्होंने स्पीशीज रिचनेस के ऊपर काम किया। उन्होंने बताया कि स्पीशीज रिचनेस इंक्रीज होती है अगर अनएक्सप्लोर्ड एरिया के जहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज़ नहीं हुई हैं, but up to a limit. उन्होंने इस स्पीशीज एरिया रिलेशनशिप को एक ग्राफ की हेल्प से भी शो किया, जो हम देखेंगे कुछ इस तरह का ग्राफ आता है, ये मैं आपको बताऊंगा अभी आगे, ठीक है। चलिए, अब ये डाइवर्सिटी इतनी ज़्यादा है फिर भी day by day number of species are decreasing. IUCN की जो रेड डेटा लिस्ट है 2004 की, उसके अकॉर्डिंग 784 स्पीशीज जो टोटल हैं वो एक्सटिंक्ट हुई है लास्ट 500 साल में। डोडो जो मॉरिशस में मिलता था, क्वेगा अफ्रीका में मिलता था, स्टेलर सीकाउ, बाली टाइगर, ये सारे कुछ ऐसे एनिमल्स हैं जो लास्ट 500 साल में एक्सटिंक्ट हो गए बच्चों। 27 species of dodo disappeared in last 20 years. और उसी तरह ये जो कंसर्न है ट्वेंटी पर, ट्वेल्व परसेंट बर्ड्स की स्पीशीज, 31% जिम्नोस्पर्म्स की species, 32% amphibian species, they are under threat of extinction. कि अगर अभी हमने प्रिवेंटिव मेजर्स नहीं लिए, कंजर्वेटिव स्टेप्स नहीं उठाए, तो नियर फ्यूचर में ये भी एक्सटिंक्ट हो जाएंगे बच्चों, ठीक है ना। करंट जो स्पीशीज का एक्सटिंक्शन रेट है ये अलार्मिंग है, 100 to 1000 time faster than in pre human times. और अगर यही कंडीशन चलती रही तो आधी से ज़्यादा स्पीशीज अगले 100 साल में एक्सटिंक्ट हो जाएंगी, ठीक है ना। तो ये आप लोगों को सोचने की ज़रूरत है, पर हर इंडिविजुअल को सोचने की ज़रूरत है कि क्यों हो रहा है and how we can take preventive measures. इसके क्या इंपैक्ट होने वाले हैं हमारे डे टू डे लाइफ में। हम सोचते हैं कि अरे टाइगर मर रहा है अफ्रीका में तो हमें क्या मतलब है। देखिए बच्चों, हर स्पीशीज अपने आप में यूनिक है and it is very important part of ecosystem. तो अगर ऑर्गेनिजम्स का एक्सटिंक्शन होगा तो प्लांट जो प्रोडक्टिविटी है उन वो कम हो जाएगी। एनवायरमेंटल जो डिस्टर्बेंसेज हैं लाइक ड्रोट और इस तरह के रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं वो बढ़ जाएंगी। अगर वेरिएबिलिटी होती है इकोसिस्टम में, प्लांट पे प्रोडक्टिविटी, जो वाटर यूज़ है, पेस्टिसाइड, पेस्ट और डिजीज साइकिल्स हैं वो चलती रहती हैं, तो उसमें एक बैलेंस बना रहता है कि अगर एक पर्टिकुलर ट्रॉपिक लेवल पे ऑर्गेनिज्म बहुत ज़्यादा हो जाएंगे तो पूरी की पूरी फूड चेन को वो डिस्टर्ब कर देता है, है ना। तो ये इंपैक्ट्स बहुत बहुत सीरियस हैं। अब मैं आपको बताने वाला हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है वो, वो टॉपिक भी कि कौन से चार इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से सारी कंडीशंस अराइज हुई हैं, लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी हुआ है। चलिए, इसको इसीलिए एविल क्वार्टेट भी कहा जाता है। चार फैक्टर्स हैं। सबसे पहले habitat loss and fragmentation, secondly alien species invasion and over exploitation, and lastly co extinction. चारों की बात करूंगा एक एक करके, बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं दोबारा से बता रहा हूं आपको, प्लीज ध्यान दीजिएगा। हैबिटेट लॉस सबसे इंपॉर्टेंट कॉज, 14 से 4% रह गए tropical rain forest, thousands of land, thousand hectares of land is lost इसकी वजह से कि हमने अपनी जो रिक्वायरमेंट्स हैं उन, उनको पूरा करने के लिए लार्ज जो, जो एरिया है फॉरेस्ट का उसको कट कर दिया है, उसको डिस्ट्रॉय कर दिया है हमारे हैबिट, हमारे हाउसेज कंस्ट्रक्शन के लिए, हमारी एग्रीकल्चर के लिए। तो उसकी वजह से फ्रेगमेंटेड एरियाज बन गए हैं जो कि मेन कॉज है, जो नेचुरल हैबिटेट है एनिमल्स का, बर्ड्स का, प्लांट्स का, उसको हमने डिस्ट्रॉय कर दिया बेटा। ओवर एक्सप्लॉयटेशन, किसी भी रीजन से अगर हम किसी पर्टिकुलर स्पीशीज को बहुत ज़्यादा यूज़ करना शुरू कर देंगे तो वो धीरे धीरे कम होती चली जाएगी। दो क्लासिकल एग्जांपल्स हैं, Steller sea cow and passenger pigeon, ये एक्सटिंक्ट हो गए ड्यू टू ओवर एक्सप्लॉयटेशन। हमने इतना मिसयूज़ किया, चाहे वो मीट के लिए हमने, चाहे हमने हंटिंग हंटिंग के लिए इनको मार दिया, इस वजह से ये एक्सटिंक्ट हो गए। एलियन स्पीशीज इन्वेशन, कई बार क्या होता है नोइंगली या अननोइंगली कोई स्पीशीज एक नए एरिया में एंटर कर जाती है जिसको हम एक्सोटिक स्पीशीज कहते हैं, और उसकी वजह से जो वहाँ की इंडिजिनस स्पीशीज हैं, जो वहाँ पे रहने वाले लोग हैं, वो वो लोग से मतलब मेरा स्पीशीज से है, वो धीरे धीरे कम होने लगती है। एक तरह से ऐसा हो गया कि आपके घर में कोई आए गेस्ट बनकर और कुछ टाइम के बाद आप लोगों को ही उस घर से निकाल दे। कुछ इसी तरह के कुछ एग्जाम्पल्स हैं। देखिए, नाइल पर्च विक्टोरिया लेक में इंट्रोड्यूस किया गया, जिसकी वजह से फिशेज की 200 से ज़्यादा स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो गई है। खतरनाक कंडीशन है ना कि अपने घर से बाहर निकाल देना, गेट आउट ऑफ here, कैसा फील होगा अगर आपके साथ ऐसा हो तो, लेकिन हमने करवाया है। कुछ और एग्जांपल्स बताता हूँ। Carrot grass, parthenium, lantana and water hyacinth, जिसको टेरर ऑफ बंगाल भी कहते हैं, टेरर ऑफ बंगाल या इकोर्निया, ये इंडिया में इंट्रोड्यूस किए गए, ठीक है, या आ गए किसी भी रीजन से, और अब ये इतने खतरनाक हो चुके हैं कि जो नेटिव स्पीशीज थी वहां से उनको उन्होंने ऑलमोस्ट एक्सटिंक्ट कर दिया है। Third example is African catfish clarias को एक्वाकल्चर में इंट्रोड्यूस किया गया, लेकिन इसकी वजह से जो इंडिजिनस वहाँ की जो कैटफिशेस थी वो धीरे धीरे एक्सटिंक्शन में चले गई है। तो ये कुछ क्लासिकल एग्जाम्पल्स हैं जिसकी वजह से बहुत लार्ज स्केल एक्सटिंक्शन हुआ है स्पीशीज का। एंड लास्टली को एक्सटिंक्शन, साथ निभाना साथिया, है ना, कि अगर एक जाएगा तो दूसरा उसके साथ अपने आप खत्म हो जाएगा, ठीक है। इसलिए इसको क्या कहा गया, को एक्सटिंक्शन, कि एक स्पीशीज जब एक्सटिंक्ट होगी तो उसके साथ जो एसोसिएटेड स्पीशीज है वो भी एक्सटिंक्ट हो जाएगी। प्लांट पोलिनेटर्स का म्यूचुअलिज्म आप सबने पढ़ा है, है ना, second chapter sexual reproduction in flowering plants and angiosperm में। तो अगर मान लो पोलिनेटर चला गया तो प्लांट खत्म, प्लांट खत्म तो पोलिनेटर चला जाएगा, तो म्यूचुअलिज्म है ना, इसकी वजह से भी लार्ज स्केल एक्सटिंक्शंस हुए हैं, तो इसीलिए इसको एविल क्वाड्रेट कहा जाता है बच्चों। अब हम इसको कैसे बचा सकते हैं, कैसे हम बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व कर सकते हैं, चलिए बात करते हैं। बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन में सबसे पहले किस लिए करना, किस लिए कंजर्व करें हम, एक तो नैरो या शॉर्ट टर्म बेनिफिट्स जो होते हैं उनके लिए हम कर सकते हैं, ब्रॉड या लॉन्ग टर्म इंपैक्ट्स के लिए उसको कंजर्व करें, और कुछ हमारे एथिकल इश्यूज भी होते हैं उसके लिए भी हमें बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करना चाहिए। स्पेशली हमारे इंडिया जैसे देश में जहाँ पे हम गाय को माता मानते हैं, बरगद को या बहुत सारे ऐसे पेड़ हैं जिनको हम भगवान मानते हैं, तो इसलिए एथिकल इश्यूज भी इससे रिलेटेड होते हैं। नैरो यूटिलाइजेशन, इकोनॉमिक बेनिफिट्स होते हैं जो इमीडिएट होते हैं, जैसे हमें फॉरेस्ट से क्या मिलता है, food, firewood, fibre, three F. उसके अलावा बहुत सारे industrial products, tannins, resins, dyes, perfumes, ये मेडिसिन। 25% से ज़्यादा ड्रग जो है बेटा प्लांट से मिलती हैं, और 25,000 स्पीशीज जो है प्लांट्स की उनकी मेडिसिनल वैल्यू है। हमारे इंडियन कल्चर में तो बहुत सारे टर्मरिक आप देख लो, तुलसी देख लो, हींग देख लो, है ना, ये सारे के सारे मेडिसिनल वैल्यू वाले प्लांट्स हैं, इनके एस्थेटिक वैल्यूज भी हैं, इसलिए इनको कंजर्व करना बहुत ज़रूरी है। Secondly long term impacts, broad utilization, कि अमेजन फॉरेस्ट जिनको लंग्स ऑफ द प्लेनेट भी कहा जाता है, 20% से ज़्यादा ऑक्सीजन का सप्लाई करते हैं। पोलिनेटर्स बहुत सारे होते हैं, जैसे बीज हो गए, बर्ड्स हो गए, बैट्स, और ये ये एक एस्थेटिक प्लेजर भी तो देते हैं। आप आप पहाड़ों पे क्यों घूमने जाते हो, आप साइलेंट वैली में क्यों जाते हैं, वहाँ पे आपको मेंटल पीस मिलता है। जो फैसिनेटिंग चीज़ें आप देखते हो, चाहे वो माउंटेन्स हैं, चाहे वो फॉरेस्ट हैं, डिफरेंट वेराइटीज़ ऑफ ऑर्किड्स हैं, इंसेक्ट स्पीशीज़ हैं, देखिए वो pleasant atmosphere to us. And thirdly ethical arguments में जो मैंने बताया कि हर स्पीशीज़ की अपनी इंट्रिंसिक वैल्यू है, तो ये हमारी मॉरल ड्यूटी हो जाती है कि उनकी केयर करें, उनको हम कंजर्व करें, उनको एक्सटिंक्ट ना होने दें। अब कौन से एक्सटिंक्शन के मेथड्स हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। जो बायोडाइवर्सिटी जो कंजर्वेशन है बेटा वो दो तरह से किया जाता है, इन सीटू ऑन साइट, कि जहाँ पे है वहीं पे उसको कंजर्व कर दें, एक्स सीटू या ऑफ साइट कंजर्वेशन। एक एक करके दोनों की बात करते हैं।
सबसे पहले इन सीटू, ऑन साइट की जो जेनेटिक रिसोर्सेज हैं नेचुरल या ह्यूमन मेड इकोसिस्टम में, वहीं पे उनको कंजर्व किया जाए। तो इसके लिए प्रोटेक्टेड एरियाज बनाए गए हैं in the form of national park, sanctuaries, biosphere reserves, natural monuments. Presently हमारे देश में 14 बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं, 19 नेशनल पार्क्स हैं एंड 448 वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं। कैसे काम करती हैं बताता हूं आपको। सबसे पहले नेशनल पार्क की, ये स्ट्रिक्ट कंजर्वेशन एरियाज हैं फॉर वाइल्ड लाइफ, जहां पे प्राइवेट कोई भी एक्टिविटी, ग्रेजिंग, लोकल पीपल का इंटरवेंशन स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड होता है। ये एर्नाकुलम नेशनल पार्क केरला का आप फोटो देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अलग अलग जोन्स बने होते हैं, कोर एरिया में कोई ह्यूमन एक्टिविटी अलाउड नहीं होती। एक पेरिफेरल जोन होता है जहाँ पे लिमिटेड ह्यूमन एक्टिविटीज अलाउड हो जाती हैं। उसके बाद बात करते हैं सेंचुरीज की, ये भी ऑन साइट कंजर्वेशन है कि प्रोटेक्शन दिया जाता है एनिमल्स को, ये ध्यान रखने वाली बात है। नॉर्मली वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में एनिमल्स की प्रोटेक्शन की जाती है, लिमिटेड ह्यूमन एक्टिविटीज अलाउड हैं without affecting harming animals. Periyar wildlife sanctuary है केरला की। एंड थर्डली बायोस्फीयर रिजर्व्स, ये लार्जर एरियाज हैं। देखो सेंचुरी सबसे छोटा एरिया, सेंचुरी से बड़ा क्या हो गया नेशनल पार्क, और सबसे बड़ा एरिया जिसमें एक या दो नेशनल पार्क इंक्लूडेड हो वो क्या कहलाता है बायोस्फीयर रिजर्व्स। कोस्टल एरियाज भी हो सकता है और टेरेस्ट्रियल एरिया भी हो सकता है for conservation and sustainable use. What is sustainable use? Conservation of nature, natural resources wisely so that we can conserve them for future generation. Nilgiri biosphere reserve का यहाँ पे आप पिक्चर देख पा रहे होंगे। ये बायोस्फीयर रिजर्व की लोकेशन है इंडिया में। इंडिया में पहला बायोस्फीयर रिजर्व था नंदा देवी, ठीक है बच्चों। अभी 14 बायोस्फीयर रिजर्व है, मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। तो ये ऑन साइट कंजर्वेशन में एक और पैरामीटर आता है सेक्रेड ग्रूव्स। मैं थोड़ी देर पहले आपको बता रहा था हमारे इंडियन कल्चर में कुछ चीज़ों को बहुत पवित्र माना गया है कि कुछ एनिमल्स हैं, कुछ प्लांट्स हैं, उनको किल करना सिन माना जाता है, पाप माना जाता है। तो इसी वजह से कुछ एरियाज प्रोटेक्ट हो जाते हैं, है ना, रिलीजियस बिलीफ की वजह से वो प्रोटेक्ट हो जाते हैं। जैसे खासी और जैंतिया हिल्स हैं मेघालय में, अरावली हिल्स हैं राजस्थान में। और अरावली हिल्स में बताऊं मैं तो यहाँ पे कम्युनिटी मिलती है जिसको बिश्नोई कम्युनिटी कहते हैं। वो तो एनिमल किलर को अपना दुश्मन मानते हैं। आपने सलमान खान का केस देखा होगा, सलमान खान ने चिंकारा मार दिया था और आज तक वो केस चल रहा है, है ना। अरावली हिल्स में बिश्नोई कम्युनिटी उसको डिफेंड कर रही है। वेस्टर्न घाट्स कर्नाटक और महाराष्ट्र रीजन में, चंदा बस्तर रीजन ऑफ मध्य प्रदेश, यहाँ पे प्रोटेक्ट प्रोटेक्शन मिली है रिलीजियस बिलीफ की वजह से एनिमल्स को। एक्सिटू कंजर्वेशन में बेटा कई सारी चीज़ें आ जाती हैं। यहाँ पे outside their habitat artificial condition में उनको प्रोटेक्ट किया जाता है, जेनेटिक रिसोर्स सेंटर बनाए जाते हैं, ठीक है। जोलॉजिकल पार्क्स ये एनिमल्स के लिए होते हैं स्पेशली। वाइल्ड लाइफ सफारीज होती हैं, आप में से बहुत सारे अगर गए होंगे सफारी की होगी।
बताइए आप कमेंट सेक्शन में कहाँ पे गए हैं। बॉटनिकल गार्डन्स सिर्फ प्लांट्स के लिए किया जाता है। Gene banks and cryo preservation, थोड़ा सा इसके बारे में बताता हूँ। क्रायो प्रिजर्वेशन क्या होता है? क्रायो प्रिजर्वेशन में जो थ्रेटेंड स्पीशीज़ है बच्चों, उनको प्रोटेक्शन दी जाती है। एक तरह से हम कह सकते हैं कि minus one ninety six degree Celsius में लिक्विड नाइट्रोजन में उसको कंजर्व किया जाता है, उनको स्टोर किया जाता है। तो जो थ्रेटेंड स्पीशीज़ हैं उनके सीड्स को यहाँ पे स्टोर कर दिया जाता है। क्लियर? तो क्रायो प्रिजर्वेशन भी इंपॉर्टेंट है, वन मार्क के हिसाब से minus one ninety six degree Celsius में लिक्विड नाइट्रोजन में स्टोर किया जाता है, याद रहेगा आपको। चलिए अब कुछ और कंसर्न्स की बात कर लेते हैं। हॉटस्पॉट्स, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स भी जिनको कहा जाता है। These are the areas with high species richness. बहुत सारे एरियाज ऐसे हैं हमारे देश में, मेनली तीन एरियाज, अगर मैं सिर्फ इंडिया की बात करूं, दुनिया में तो बहुत सारे हैं, लेकिन इंडिया में तीन एरियाज ऐसे हैं जो हॉटस्पॉट्स कहा जा, कहा जाता है जिनको, जहां पे बहुत रिच बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है बच्चों। Western Ghats, Eastern Himalaya and Indo Burma region. World wide 34 ऐसे एरियाज हैं, लेकिन इंडिया में से तीन एरियाज देखने को मिलते हैं, याद रहेगा आपको। लेकिन इनके साथ प्रॉब्लम क्या है कि डाइवर्सिटी हाई है, इसलिए थ्रेटेंड भी हैं, रेट ऑफ एक्सटिंक्शन भी यहाँ पे आई है, यहाँ पे पोचिंग होती है, किलिंग होती है एनिमल्स की, उस वजह से। ठीक है बच्चों, तो इनके ऊपर काम करने की ज़रूरत है। ये तो सारे के सारे जो हॉटस्पॉट्स हैं दो परसेंट के आसपास लैंड एरियाज है इनका, लेकिन यहाँ पे जो स्पीशीज रिचनेस है वो बहुत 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 ज़्यादा हाई है, आप इमेजिन भी नहीं कर सकते, इतनी ज़्यादा स्पीशीज रिचनेस है। और अगर इन हॉटस्पॉट्स को हम प्रोटेक्ट कर लें तो जो एक्सटिंक्शन रेट है उसको हम थर्टी परसेंट तक कम कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, अब एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको बता रहा था, मैंने कहा था कि मैं आपको बताऊंगा जब हम बात कर रहे थे <clears throat> इक्वेटर्स की, यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है बच्चों, हम वहाँ पे मिस कर गए। स्पीशीज एरिया रिचनेस की मैं बता रहा था आपको, स्पीशीज एरिया रिचनेस की हम बात कर रहे थे। तो अगर इसका ग्राफ प्लॉट करें हम एरिया और स्पीशीज रिचनेस का, तो कुछ इस तरह का ग्राफ ऑब्टेन होता है बच्चों। दो अलग अलग चीज़ें हैं, दोनों चीज़ें आपको बताऊंगा। ये लॉग लॉग स्केल होता है और इसकी जो इक्वेशन है वो आपको याद रखनी है, log S is equal to log C plus Z log A. आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, मैं दूसरा कलर यूज़ करता हूँ उसके लिए, जेड लॉग ए। ठीक है, यहाँ पे एस क्या है बेटा, S is species richness, S is species richness, Z is slope of line, जिसको हम रिग्रेशन कोफिशिएंट भी कहते हैं। It is also known as regression coefficient. A, A तो आपको समझ में आ गया होगा, ए इज एरिया, ठीक है, and C is Y intercept, C is Y intercept. Clear? अब ये क्या बताता है, वॉन हम्बोल्ट ने कहा कि अगर कोई नया एरिया है, नया हैबिटेट है, तो ग्रेजुअली वहाँ पे स्पीशीज की जो रिचनेस है वो ड्रास्टिकली बढ़ेगी, but up to a limit, उसके बाद ये लिमिटेड हो जाती है। तो ये रिलेशनशिप जो है स्पीशीज रिचनेस और एरिया की एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बनती है। रेक्टेंगुलर हाइपरबोला दिखाई देता है, ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, ये आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। अब इसके बेसिस पे जो जेड की वैल्यू है उसके बेसिस पे कुछ और डाटा उन्होंने बताया कि जो रिग्रेशन कोफिशिएंट है, जिसको हम क्या कहते हैं बताइए कमेंट सेक्शन में, रिग्रेशन कोफिशिएंट इज जेड, इसकी वैल्यू होती है बच्चों जनरली पॉइंट वन से पॉइंट टू के बीच में। इससे कोई मतलब नहीं है कि कौन, कौन सा टैक्सोनॉमिकल ग्रुप है, उससे रिलेटेड नहीं होती। लेकिन, लेकिन जब अगर जो एरिया है वो बहुत लार्ज होगा, अगर हम पूरे कॉन्टिनेंट को कंसिडर कर लें स्पीशीज एरिया रिचनेस के लिए, तो जो जेड लाइन है या जो रिग्रेशन कोफिशिएंट है उसकी वैल्यू हो जाती है पॉइंट सिक्स से वन पॉइंट टू के बीच में। कि मान लो हम फ्रूगिवरस बर्ड्स या मैमल्स ट्रॉपिकल फॉरेस्ट की बात करें तो वो और ज़्यादा स्टीपर लाइन हो जाएगी, वन पॉइंट वन फाइव तक वो पहुंच जाता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंस है लैटिट्यूडनल और एल्टीट्यूडनल ग्रेडियंट्स के साथ साथ स्पीशीज एरिया रिचनेस, और इसीलिए through out the world efforts बना किए गए हैं फॉर द कंजर्वेशन। तो इंटरनेशनल एफर्ट्स की अगर हम बात करें तो अर्थ समिट कंडक्ट हुई रियो डी जेनेरो में, रियो जिसको कहा जाता है, रियो में 1992 में first earth summit convention on biological diversity. यहाँ पे कुछ जो कॉमन पॉइंट्स थे कि कंजर्वेशन किया जाए बायोडाइवर्सिटी का, सस्टेनेबल यूज हो बायोडाइवर्सिटी का, और जो बेनिफिट्स हैं जेनेटिक रिसोर्सेज के वो शेयर किए जाए, ठीक है बच्चों। और इसी के बाद वर्ल्ड समिट हुई जोहान्सबर्ग में 2002 में। तो जो वर्ल्ड समिट थे <clears throat> उसमें 190 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट करके एक pledge Lee to reduce the current rate of biodiversity losses, ठीक है बच्चों। तो ये एक पूरा चैप्टर है आपके लिए, और जैसा कि मैंने कहा था तीन पार्ट में हम एक चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, तो ये वन शॉट वीडियो हो गया। इसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं, शॉर्ट आंसर नहीं, वेरी शॉर्ट आंसर भी, शॉर्ट आंसर भी 2 marks, 3 marks and long answer 5 mark question भी मैं आपको शेयर करूंगा। 5 मार्क्स से मतलब वो पार्ट्स में भी हो सकते हैं, तो 2-3 मार्क्स के ही होंगे, ठीक है। इसके अलावा जो थर्ड पार्ट होगा उसमें पी वाई क्यूज हम डिस्कस करेंगे। क्विक रिकैप मैंने आपका कर दिया है, पी वाई क्यूज विद सॉल्यूशन होंगे एंड Very important question chapter wise. तो तीन पार्ट में एक चैप्टर हो जाएगा। तो अगर आप थर्टी टू फोर्टी मिनट्स रोज भी देते हैं बायो को तो नेक्स्ट फोर्टी, सॉरी थर्टीन चैप्टर है, नेक्स्ट फोर्टी डेज में आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद यूनिट वाइज टेस्ट होंगे, तो पांच टेस्ट वो हो गए and then full syllabus test. तो फोर्टी फाइव डेज में आपका नाइन्टी फाइव प्लस का जो टारगेट है वो कंप्लीट हो जाएगा। थ्योरी में सिक्सटी फाइव प्लस कहीं नहीं जाने वाले, बस आप इसको फॉलो करते रहिए। मैक्सिमम आपको फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स पर डे देने हैं बायो के लिए। Hope you like this series. Thank you for watching. आपका जो भी कंसर्न है, जो भी डाउट है, हमेशा की तरह BioNEETi में कमेंट करके आप पूछते रहिए। And don't forget to subscribe, like, share and comment. और इसके अलावा हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी, BioNEETi के टेलीग्राम चैनल पे भी ये सारे रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, चाहे वो पी वाई क्यूज़ हैं, चाहे वो सैम्पल पेपर्स हैं, चाहे वो हैंड रिटन नोट्स हैं, सारी चीज़ें वहाँ पर भी अवेलेबल हैं। उसको भी आप ज्वाइन करके वहाँ से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Till then keep studying, ask your doubt, good luck.